Dear students, हम लोगों ने Gear और Gear Train के काफ़ी सारे न्यूमेरिकल कर चुके हैं। उसी सीक्वेंस में ये हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। सबसे पहले देखिए कि क्या-क्या दिया है इस क्वेश्चन में, अकॉर्डिंगली हम सॉल्व करेंगे। Two mating gears have twenty and forty involute teeth, that means clear है स्मॉल टी, that means कि number of teeth on pinion is twenty और कैपिटल टी कितना है फोर्टी और मॉड्यूल कितना है ten M M and twenty degree pressure angle. The addendum on each wheel is to be made of such a length that the line of contact on each side of the pitch point has half the maximum possible length. Half the maximum possible length. अब ये जो है कॉन्सेप्ट जो है हम समझाएँ थोड़ा सा, तो ये कॉन्सेप्ट सिर्फ यही था कि ये जो आपका केपी था और ये एमपी था, that means कि KP is half of MP, यही कॉन्सेप्ट था। यहाँ पे ये जो आपका केपी था हाफ ऑफ एमपी था और ये पाथ ऑफ रिसेस जो है पीएल, पीएल जो है हाफ ऑफ क्या है पीएन, ठीक है। ये अभी हम और एक बार डिटेल में बताएंगे आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो है to determine the addendum, determine the addendum of the addendum height for each gear wheel, length of path of contact, arc of contact and contact ratio, बाद बाकी सारे चीज़ आपको निकालने हैं, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में सब कुछ निकल गया, ठीक है ना, सिर्फ कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इसमें आपको चाहिए। देखिए यहाँ पे m इक्वल टू मॉड्यूल जो है m, ये d by T, d by capital T या small d by small t है, या इसी को two R by capital T या two small r by small t. तो यहाँ से आप कैपिटल आर निकाल सकते हैं। एम का वैल्यू कितना दिया है टेन और कैपिटल टी कितना है फोर्टी, तो कितना हो जाएगा कैपिटल आर टू हंड्रेड और स्मॉल are कितना हो जाएगा, ये ट्वेंटी रखेंगे तो टू से टेन और टेन हंड्रेड, तो ये क्या निकल गया टू हंड्रेड और हंड्रेड निकल गया। अब क्या चाहिए हमें, अब यहाँ पे जो है ये आर और आर निकल गया, ठीक है ना। अब हम मान लेते हैं कि ये आर ए और स्मॉल आर ए क्या है, addendum radius for the given two gear. अब यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे आइए देखिए, देखते हैं, ये के पी और पी एल का वैल्यू हम निकाल चुके हैं, यही है ना के पी, ये पूरा का पूरा के पी है और ये पी एल है, ठीक है। तो के पी का वैल्यू यदि हम यहाँ निकालें, K P equal to square root of R A का square minus R cos phi का square minus R sine phi, और पी एल, पी एल क्या है, पाथ ऑफ रिसेस, ये के पी हो गया और ये P L path of recess. तो पाथ ऑफ रिसेस में क्या हो जाएगा, आर ए का square minus R cos phi का square minus R sine phi, ठीक है। दूसरा चीज अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये एम पी, ये तो के पी था, अब एम पी और पी एन क्या होगा, तो एम पी जब आप देखेंगे तो from triangle O one M P, O one M P जब आप देखेंगे तो एम पी इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, एम पी इक्वल टू ये क्या है, पिनियन है, तो स्मॉल आर रेडियस, ठीक है ना, स्मॉल आर रेडियस, तो एम पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, R sine phi, sine component cos component, तो ये एम पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर साइन फाई, और ये पी एन, पी एन कैसे निकलेगा आपका, ये ओ टू पी एन से, तो यहाँ पे पी एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, कैपिटल आर साइन फाई, ये पी एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, कैपिटल आर साइन फाई, यही हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है ये ध्यान दीजिए, क्या बोल रहा है कि addendum on which is made of such that length that the line of contact on each side of the pitch point has half the maximum possible length, ठीक है ना, half the maximum possible length, that means half of the maximum possible length. तो केपी जो है मैक्सिमम कितना हो सकता है, यही एमपी, एमपी क्या हो सकता है मैक्सिमम, ठीक है ना, तो ये मैक्सिमम का हाफ केपी है, तो केपी का वैल्यू आपको यहाँ निकाला, निकाले हुए हैं आप, ठीक है ना। केपी का वैल्यू क्या निकाले हैं, ये इक्वेशन वन मान लीजिए, तो ये इक्वेशन वन से आपका केपी का वैल्यू क्या है यहाँ पे देखिए, आर ए का square minus R cos phi square minus R sine phi equal to M P. M P का क्या है, R sine phi, half R sine phi, small R है, ठीक है ना। अब क्या करते हैं आप, इन सभी को सॉल्व कर देते हैं। इन सबको सॉल्व करेंगे तो आप ध्यान दीजिए, ये आर ए जो है आपको नहीं मालूम है, आर ए नहीं मालूम है, लेकिन कैपिटल आर तो मालूम है। देखिए यहाँ पे कैपिटल आर 200 मालूम है, फाई मालूम है, प्रेशर एंगल, उसके बाद कैपिटल आर मालूम है, स्मॉल are भी मालूम है यहाँ पे देखिए 100, फाई मालूम है, तो क्या आर ए कैपिटल नहीं निकल जाएगा? तो यहाँ से आप कैपिटल आर ए निकाल लेते हैं। कैपिटल आर ए निकालेंगे तो ये आएगा आपका लगभग 206.5 mm, ठीक ना। तो यहाँ पे जब कैपिटल आर ए निकल गया तो एडेंडम निकाल सकते हैं। एडेंडम ऑफ द किसका, व्हील का क्या हो जाएगा, आर ए माइनस आर. तो आर ए कितना है 206.5 माइनस कैपिटल आर कितना है 200, तो ये कितना हो गया 6.5 mm। एडेंडम ऑफ व्हील निकल गया, ठीक है। अब आपको यहाँ क्या निकालना है, एडेंडम फॉर दी किसके लिए, ये पी एन वाला अभी एक बचा हुआ है, क्या बचा हुआ है, यही पाथ ऑफ रिसेस के लिए P equal P L equal to half of क्या हो जाएगा, पी एन होगा कि नहीं। अब पी एल कितना बचा हुआ है यहाँ पे, आर ए का square minus R cos phi का स्क्वायर और माइनस ये R sine phi half of P N कितना है, देखिए R sine phi capital R sine phi. अब यहाँ भी देखिए सारे वैल्यू आपको मालूम है, capital R small R phi, सिर्फ आर ए अननोन है, तो यहाँ से आर ए निकाल सकते हैं आप, ठीक ना। यहाँ से आर ए निकाल सकते हैं। आर ए निकालेंगे तो यहाँ पे आपका वैल्यू आएगा 116.2 mm, ठीक ना। तो यहाँ से एडेंडम फॉर पिनियन आप निकाल सकते हैं। एडेंडम फॉर पिनियन क्या हो जाएगा, 116.2, दैट मीन्स कि R A minus R, 116.2 minus जो है आर, कैपिटल आर कितना है 100, देखिए ये कितना हो जाएगा 16.2 mm, ठीक ना। Now length of path of contact यदि हम निकालना चाहें, क्या है length of Path of contact, length of path of contact जो है क्या होगा, length of path of contact क्या हो जाएगा, K P plus P L, that means कि half of M P plus half of P N, that means कि R plus R by two sine phi. ये आर का वैल्यू आपको मालूम है हंड्रेड, कैपिटल आर कितना है टू हंड्रेड डिवाइडेड बाई टू और साइन कितना है हो जाएगा ट्वेंटी डिग्री, ठीक ना। तो ये जब आप निकालेंगे तो that you will get here five fifty one point three M M, that will be the path of contact. ये क्या निकल जाएगा आपका पाथ ऑफ Contact, ठीक है। अब ये पाथ ऑफ Contact जब निकल गया, ठीक ना, तब आपका क्या निकल जाएगा आर्क ऑफ Contact, ठीक ना। आर्क ऑफ Contact क्या होता है, arc of contact, arc of contact क्या होता है, path of contact upon cos phi. Path of contact कितना है fifty one point three upon cos twenty degree, ये कितना आ गया fifty four point six M M, ठीक है। और Contact रेशियो, Contact रेशियो क्या होता है, arc of contact divided by circular pitch, ठीक है ना। तो ये आपका arc of contact, contact ratio, arc of contact कितना निकल गया आपका फिफ्टी फोर पॉइंट सिक्स और डिवाइडेड बाई आपका सर्कुलर पिच पाई एम। हम लिख सकते हैं सर्कुलर पिच को क्या लिखते हैं, P C equal to pi M, pi M. तो पाई और एम कितना दिया हुआ था आपको, एम दिया हुआ था आपको टेन। देखिए यहाँ पे एम जो है ये टेन दिया हुआ है, ये टेन जो है दिया हुआ है, तो ये टेन हो जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो Contact रेशियो आपका आएगा one point seven four, that means कि two, there are two number of pairs of teeth that are in contact at that time, ठीक है। तो that is the final answer, ठीक है ना। ये आपका Contact रेशियो निकल गया, ये आर्क ऑफ Contact निकल गया, ये पाथ ऑफ Contact निकल गया ऑन द गिवन कंडीशन, ठीक है ना। कंडीशन क्या है, ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि addendum on each wheel is to be made such, uh, such a length that the line of contact on each side of the pitch point has half the maximum possible length, ठीक है ना, मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ। तो ये आप कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा कि ये वाला जो कॉन्सेप्ट था अपना ये जो है आ, उसमें एप्लीकेबल होता है, ठीक है ना। इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि ये जो केपी है, ठीक है ना, इस एमपी के हाफ है। दैट मीन्स कि एमपी कब होता है, जब इंटरफेरेंस का कंडीशन आता है। To avoid the interference this K can be extended up to maximum at the point M, ठीक है। तो thanks for watching this video and make sure you are going for more and more practice for making your concept very much clear. Wish you all the best.